नमस्कार विद्यार्थियों, आज हम पारिस्थितिकी तंत्र के अंतर्गत उसकी उत्पादकता और उत्पादकता के प्रकार एवं इसको मेजरमेंट करने के तरीकों के बारे में विस्तार से अध्ययन करेंगे। सबसे पहले है उत्पादकता। पारिस्थितिकी तंत्र के अंतर्गत अगर हम देखते हैं कि ऊर्जा के प्रवाह के आधार पर उत्पादकता की अवधारणा को प्रस्तुत किया गया है। कौन सा पारिस्थितिकी तंत्र सक्रिय है अथवा भली भांति कार्यशील है, उसकी कार्यशील गतिशीलता किस प्रकार की है, इन सब पहलुओं का अनुमान उसकी उत्पादकता के आधार पर लगाया जाता है। विभिन्न स्तर पर पारिस्थितिकी तंत्र के अंतर्गत उत्पादन अलग-अलग रूप में संचित रहता है। उत्पादन को मुख्य रूप से तीन श्रेणियों में बांटा गया है। पहला है आपकी खड़ी फसल। किसी भी स्थान विशेष पर निरीक्षण के समय उपस्थित जीवधारियों को खड़ी फसल कहते हैं, जिसे जीवधारियों अथवा सजीवों की कुल संख्या के जैव भार या संचित ऊर्जा के रूप में दर्शाया जाता है। इसे हम खड़ी फसल कहते हैं। दूसरा है विस्थापित पदार्थ। उत्पादन अवधारणा का जो दूस-, दूसरा चरण है वो विस्थापित पदार्थ है, जिसका सीधा आशय उस कार्बनिक पदार्थ से है जिसे सक्रिय या निष्क्रिय रूप में पारिस्थितिकी तंत्र की मुख्य धारा से निकालकर या तो भंडारण कर दिया जाता है अथवा किसी अन्य स्थान पर ट्रांसफर कर दिया जाता है।
तीसरा है उत्पादन दर। जिस दर से किसी दिए गए क्षेत्र में उत्पादन क्रियाएँ अग्रसर होती है, उसे उत्पादन दर कहते हैं। उत्पादन दर के अंतर्गत विभिन्न उत्पादकों और उपभोक्ताओं की सभी संश्लेषणात्मक और विखंडनात्मक गतिविधियों को शामिल किया जाता है। नेक्स्ट है वह उत्पादकता के प्रकार, टाइप्स ऑफ़ प्रोडक्टिविटी। ऊर्जा प्रवाह और उत्पादन धारणा में गहरा संबंध है। इसे हम इस प्रकार से समझ सकते हैं। प्राथमिक उत्पादन, पर्णहरी हरित युक्त स्वपोषी पादप सौर ऊर्जा को प्रकाश संश्लेषण के माध्यम से भोजन में परिवर्तित करते हैं। सौर ऊर्जा को भोज्य पदार्थों में बदलने की इस गति को हम प्रारंभिक उत्पादन कहते हैं। प्रारंभिक उत्पादन के अंतर्गत सबसे पहले सकल प्रारंभिक उत्पादन, यानी प्रकाश संश्लेषण की संपूर्ण मात्रा को कुल प्रारंभिक उत्पादन कहते हैं। दूसरा है वो है प्रत्यक्ष प्रारंभिक उत्पादन। प्रकाश संश्लेषण की संपूर्ण प्रक्रिया के परिणामस्वरूप जिस गति से कार्बनिक पदार्थ पौधों के विभिन्न भागों में संग्रहित या भंडारित होते हैं, उसे प्रत्यक्ष प्रारंभिक उत्पादन कहते हैं। तीसरा है प्रत्यक्ष सामुदायिक उत्पादन। कुल उत्पादन में से उपभोक्ताओं द्वारा उपभोग के बाद शेष बचा वह उत्पादन जो सुरक्षित भंडार के रूप में उपलब्ध रहता है, उसे प्रत्यक्ष उत्पादन कहते हैं। अब प्राथमिक उत्पादन के बाद में द्वितीयक उत्पादन। विभिन्न उपभोक्ता स्तर पर ऊर्जा भंडारण की गति को द्वितीयक उत्पादन कहते हैं। भोजन श्रृंखला में ऊर्जा का एक स्तर से दूसरे पोषण स्तर पर संपूर्ण स्थानांतरण नहीं होता है। इस प्रक्रिया में कुछ न कुछ ऊर्जा की मात्रा विभिन्न उपभोक्ताओं में संग्रहित होती है, जिसे द्वितीयक उत्पादन कहा जाता है। इस प्रकार से भोजन श्रृंखला में उत्पादक या प्रथम पोषण स्तर में जो ऊर्जा की मात्रा होती है संचित, उस ऊर्जा की संचित मात्रा का पूर्ण रूप से अगले स्तर पर स्थानांतरण नहीं हो पाता है, क्योंकि उसमें से अधिकतर जो ऊर्जा होती है ऊष्मा के रूप में विमुक्त हो जाती है या फिर श्वसन क्रिया के अंतर्गत, उत्सर्जन क्रिया के अंतर्गत उस ऊर्जा का ह्रास हो जाता है। तो इस प्रकार से हम देखते हैं कि प्रत्यक्ष जो वनस्पति उत्पादन है वो है जो जितना कुल पौधों का द्वारा उत्पादन होता है उसमें से है जो श्वसन व अन्य क्रियाओं के द्वारा जो ऊर्जा का ह्रास होता है उसको घटाने पर प्राप्त होता है। वहीं प्रत्यक्ष शाकाहारी उत्पादन की बात करें तो शाकाहारी द्वारा संचित ऊर्जा माइनस उसके, उनके अन्य उपापचयी क्रियाओं के द्वारा खर्च होने वाली ऊर्जा को अगर निकाला जाए तो हमें जो प्रत्यक्ष शाकाहारी उत्पादन प्राप्त होता है। अब प्राथमिक उत्पादन को मापने की विधियाँ। प्राथमिक उत्पादन को मापने की कई सारी विधियाँ प्रस्तुत की गई है, जिसके अंतर्गत सबसे पहले है उपल विधि। प्राथमिक उत्पादन मापन की यह विधि किसानों द्वारा तैयार की गई फ़सलों के लिए अधिक कारगर है। फ़सलों के पारिस्थितिकी तंत्र में शाकाहारी जंतु अति अल्प संख्या में होता है, जिनका उत्पादन पर लगभग नगण्य प्रभाव होता है, अतः गतिशील संतुलन होने की संभावना नहीं रहती है। परिमापन के लिए बीज बुआई के समय शून्य और फ़सल पकने पर उच्चतम उत्पादन दर निर्धारित की जाती है। विकसित फ़सल का भार ज्ञात करके प्रारंभिक उत्पादन का कैलोरी मूल्य आंका जा सकता है। इस विधि में दोष रहित फल प्राप्त करने के लिए कीट तथा प्राणियों द्वारा संभावित पदार्थ विस्थापन को ध्यान में रखना अत्यावश्यक है। दूसरी जो विधि है प्राथमिक उत्पादन मापन की, वह है नाइट्रोजन व फास्फोरस प्रवाह विधि। जलीय पारिस्थितिकी तंत्र में जैसे तालाब या झीलों में अनुमानित प्रारंभिक उत्पादन ज्ञात करने का ये एक सीधा और सरल तरीका है। पेड़ पौधे वृद्धि काल में जैव रासायनिक क्रिया द्वारा तीव्र गति से नाइट्रोजन और फास्फोरस का उपयोग करके भोज्य पदार्थ बनाते हैं। ये पदार्थ मृत जीवों के विघटन से जल में घुलकर वनस्पतियों में प्रवाहित होते रहते हैं। यदि विघटन क्रियाओं से उत्पन्न नाइट्रोजन और फास्फोरस की मात्रा और पादपों द्वारा खपत की गति का अनुमान लगा लिया जाए तो कार्बनिक पदार्थों के उत्पादन और प्रारंभिक प्राथमिक उत्पादन का पता लगाया जा सकता है। परंतु इस विधि से मोटा अनुपात ही पता लगा जाता है, लेकिन निश्चित मात्रा ज्ञात नहीं की जा सकती, क्योंकि जल की विभिन्न सतहों पर विघटन की संपूर्ण क्रिया से नाइट्रोजन और फास्फोरस उत्पादन और खपत का सही मूल्यांकन कर पाना अति कठिन कार्य है।
तीसरी जो विधि है प्राथमिक उत्पादन की, वो है ऑक्सीजन मापन विधि। जलीय पारिस्थितिकी तंत्र में प्रारंभ प्राथमिक उत्पादन परिमापन की ये एक बहुत ही पुरानी विधि है, जिसे सर्वप्रथम गार्डर एवं ग्रोन द्वारा विकसित किया गया। इस विधि में समान आकार व आयतन वाली कांच की दो खाली बोतलें ली जाती है। इसमें से एक बोतल पारदर्शी और दूसरी गहरे काले रंग की होती है। दोनों बोतलों को जिस तालाब या झील का उत्पादन ज्ञात करना है, उसमें से पर्णहरित पादप प्लवक युक्त सैंपल बराबर मात्रा में दोनों बोतलों में भरकर बोतलों को समान गहराई पर दिन के तीव्र प्रकाश में लटकाया जाता है। बोतलों की गहराई सतह से उतनी रखती है, रखनी है जितना कि गहराई से तालाब से सैंपल लिया गया है। स्पष्ट है कि पारदर्शी जो बोतल होगी उसमें प्रकाश की अनुपस्थिति में प्रकाश संश्लेषण की क्रिया के फलस्वरूप कार्बोहाइड्रेट और ऑक्सीजन का उत्पादन होगा, परंतु काली बोतल में प्रकाश संश्लेषण नहीं होगा। इसके विपरीत श्वसन क्रिया में ऑक्सीजन की खपत होगी। अतः दोनों बोतलों की अंतिम गणना में ऑक्सीजन की मात्रा का अंतर, पारदर्शी बोतल में ऑक्सीजन उत्पादन और काली बोतल में ऑक्सीजन की खपत के आधार पर प्राथमिक उत्पादन की गणना की जा सकती है। बैक्टीरिया और जू प्लैंकटन चूँकि बोतल में समान मात्रा में होते हैं, अतः इनके विघटन और शोषण द्वारा ऑक्सीजन की खपत भी दोनों में लगभग समान होगी। नेक्स्ट जो विधि है वह है कार्बन डाइऑक्साइड विधि। इस विधि को सर्वप्रथम ट्रांजू नामक वैज्ञानिक द्वारा 1926 में विकसित किया गया, जो स्थलीय पारिस्थितिकी तंत्र में प्राथमिक उत्पादन की गणना हेतु प्रयुक्त की जाती है। इसके अंतर्गत वन में निश्चित समुदाय के चुने हुए पादपों को प्लास्टिक के बड़े बक्सों द्वारा ढक दिया जाता है। बक्सों की वायु को चूषण पंप द्वारा खींचकर बक्सा वायु रहित कर दिया जाता है। निश्चित समय के बाद पादपों द्वारा उत्पन्न कार्बन डाइऑक्साइड या गैस विश्लेषकों से कार्बन डाइऑक्साइड की मात्रा ज्ञात करके प्रत्यक्ष सामुदायिक उत्पादन का अनुमान लगाया जाता है। इसी प्रकार काले रंग के बक्सों का आकलन किया जाता है।
नेक्स्ट है पर्णहरित विधि। विभिन्न पादपों में क्लोरोफिल के निर्माण की गति बराबर रहती है, प्रकाश संश्लेषण का आधार पर्णहरित ही होता है। इसी आधार पर गेस्नर ने उन्नीस सौ उनचास में विभिन्न पादप समुदायों में पर्णहरित की प्रति वर्ग मीटर की दर की गणना करके प्राथमिक उत्पादन का अनुमान लगाया। इस प्रकार से उपयुक्त विधियों से हम विभिन्न प्रकार के पारिस्थितिकी तंत्रों के अंतर्गत उनके प्राथमिक उत्पादन का अनुमान लगा सकते हैं। धन्यवाद।